झंडा ऊँचा रहे हमारा।
हेलो दोस्तों this is Shilpi Singh and this is Arnika Singh और ये हैं हमारे युवराज सिंह। आज हम आप सबको दिखाने ले चल रहे हैं लखनऊ में सजाए हुए दुर्गा पंडाल को, जो कि vishwa ka sabse bada Durga pandal है। देखिए, अर्निका तो फुल ऑन मस्ती में है और उधर युवराज भी बहुत मस्ती में है। वो आप सभी को पापा के साथ हेलो बोल रहे हैं। हेलो युवराज। दोस्तों, आज हम आप सभी को दुर्गा पंडाल में लेकर जा रहे हैं। यह दुर्गा पंडाल जानकीपुरम सेक्टर डी में बनाया गया है और यह लगभग आठ महीनों से बनाया जा रहा है। आपको बता दें, यह vishwa ka sabse bada Durga pandal है। यह pashchim bangal के कारीगरों द्वारा बनाया गया। यह लगभग आठ महीने से बनाया जा रहा है। अर्निका तो बहुत एंजॉय कर रही हैं दोस्तों। युवराज भी बहुत मज़े ले रहे हैं। ये तो खिड़की पे ही चिपके रह गए एज यूजुअल। दोस्तों, आज मैं आपको जिस दुर्गा पंडाल में ले जा रही हूँ, ये तो मैंने इसकी आपके काफ़ी डिटेल आपको बता दी है। यह नवरात्रि में, शारदीय नवरात्रि में शुरू किया गया है दर्शकों के लिए और यहाँ पे पंद्रह अक्टूबर से यहाँ पे नव नवदुर्गा के सारे स्वरूपों में पूजा की जाएगी। और अगर आपको भी मौका मिले तो आप यहाँ ज़रूर आइए, ज़रूर आइए, ज़रूर आइए, क्योंकि यह बहुत ही स्पेशल है। इतना बड़ा पंडाल आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा। मैंने भी जब इसके बारे में सुना तो मैं बहुत ही एक्साइटेड हुई और आज मैंने तैयारी कर ली। एज़ यूजुअल हम घर से निकलने में काफ़ी देर कर चुके हैं और काफ़ी अंधेरा हो गया है, पर हम धीरे धीरे जा रहे हैं। अर्निका देखिए कितना एंजॉय कर रही हैं। बहुत ट्रैफिक है दोस्तों। आ देखते हैं हम लोग पंडाल कितनी देर में पहुंचते हैं। देखिए कैसे ट्रैफिक जाम है। ओ my God, हम लोग इतना लेट क्यों हो जाते हैं। I hope आप लोग भी काफ़ी एक्साइटेड होंगे। मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ और युवराज अर्निका तो एज़ यूजुअल हमेशा एक्साइटेड रहते हैं। इनको तो बस घूमना है। ओ नो, युवराज और अर्निका तो दोनों विंडो पर ऐसे चिपक गए, बिल्कुल हिल ही नहीं रहा है। <laughs> गाइस, हम लोग ऑलमोस्ट पहुंच गए हैं। ये देखिए यहाँ पे साइड में इन लोगों ने लाइटिंग्स कर रखी हैं। बहुत ज़्यादा सजाया तो नहीं है, पर फिर भी कुछ तो सजाया ही है। <laughs> चलिए अब जल्दी से रास्ता साफ देखते ही हम लोग अंदर पंडाल की तरफ निकलते हैं।
दोस्तों, ये रहा पंडाल का एंट्रेंस। इसको उत्सव नाम दिया है इन्होंने। ये देखिए, ये है एंट्रेंस। आगे गाड़ी पार्क करने की जगह नहीं है क्योंकि ये बिल्कुल कॉलोनी के बीच में है और कॉलोनी में मतलब कि एलडीए कॉलोनी है जानकीपुरम का, वहाँ पर है। तो वहाँ पर जो बड़ा पार्क होता है गवर्नमेंट वाला, वहाँ पर ये बनाया गया है। ज़्यादा स्पेशियस पार्क तो नहीं है, पर फिर भी इन्होंने अच्छा सेटअप बनाया है। बच्चों के लिए तो यहाँ पे बहुत ही फैसिनेशन की चीज़ें हैं, जैसे बैलून है, खिलौने हैं। ओ my God, आज तो बहुत सारे खिलौने लेकर जाएंगे युवराज और अर्निका। अब हम लोग चलते हैं पंडाल की तरफ। ये देखिए। और हाँ गाइस, आप लोगों को बता दें कि यह वृंदावन के प्रेम मंदिर के तर्ज पर बनाया गया, मतलब ऑलमोस्ट उसी की तरीके से बनाया है। और देखिए ये कितना खूबसूरत बनाया, इतना सुंदर है, वाओ, देखते देखते आपकी आंखें चमक। यहाँ आकर सबसे अनएक्सपेक्टेड चीज़ लगी कि देखिए ये थर्माकोल से बनाया हुआ है। सोचिए थर्माकोल से ये पूरा नक्काशी इन्होंने डिज़ाइन कर रखा है। मैंने तो सोचा नहीं था कि थर्माकोल से इतनी सुंदर नक्काशी बनाया जा सकता है। गाइस ये है पूरा पंडाल और ये है प्रेम मंदिर। देखिए कितना सुंदर बनाया हुआ है। और सामने ये देखिए यहाँ पे स्टेज है, स्टेज पर यहाँ पे गेस्ट वगैरह बैठाते हैं ये लोग और फिर वहाँ से जो भी अनाउंसमेंट करने होते हैं, जो भी इन्हें अपनी स्पीच देनी होती है वो वहाँ से देते हैं। और ये देखिए पंडाल है, साइड में खाने पीने का है व्यवस्था, बहुत ही अच्छी, मतलब इन्होंने व्यवस्था बहुत ही अच्छी कर रखी है। और शुरू में ये देखिए कान्हा जी हैं, कान्हा जी ने पर्वत अपने उंगली पे उठाया हुआ है, वो वाला दृश्य यहाँ पे बनाया गया है। और साथ में गौ माता भी हैं। चलिए गाइस अब आप सभी को पंडाल के अंदर के दर्शन कराते हैं, देखते हैं हम भी अंदर पंडाल में कैसा बनाया गया है। गाइस एंटर करने में काफ़ी हौच पौच था, फिर थोड़ी देर बाद वॉलंटियर्स ने फीमेल और मेल फीमेल को अलग सेपरेट कर दिया, जिससे अंदर जाने में काफ़ी अच्छा रहा। आज यहाँ पे दुर्गा माँ के कात्यायनी स्वरूप की उपासना की गई है, जिसमें उन्होंने महिषासुर का वध किया है। यहाँ पे प्रतिदिन नौ नौ स्वरूपों की पूजा की जा रही है, ये मैंने आपको पहले ही बता रखा। ये देखिए यहाँ पे कान्हा जी द्वारा वस्त्र हरण का जो लीला रच गई थी वो दिखाई गई है। देखिए कान्हा जी पेड़ पर बैठे हैं और नीचे ग्वालिनों के उन्होंने वस्त्र हरे हुए हैं। देखिए कितनी सुंदर ग्वालियाँ हैं, कितनी सुंदर सुंदर ग्वालियाँ हैं। और देखिए कान्हा जी मुरली बजा रहे हैं। और ये दीजिए, ये देखिए कान्हा जी का नौका विहार का जो लीला रची गई थी कान्हा जी द्वारा वो भी दिखाई गई है। देखिए ग्वाली ने कितनी सुंदर बनाई है और कान्हा जी तो वाओ, कितने सुंदर लग रहे हैं। यहाँ पर कान्हा जी द्वारा रास लीला जो रची गई थी वो दिखाई गई है। ग्वाली ने फूल माला लेकर खड़ी हुई हैं। कितनी सुंदर ग्वाली ने बनाई है और देखिए श्री कृष्ण राधा जी। यहाँ पर कान्हा जी ने शेषनाग पर जो विजय प्राप्त करी थी वो दिखाया गया है। कान्हा जी उन पर नृत्य करते हैं, वो दर्शाया गया है। और ये देखिए ग्वाली ने कितनी खूबसूरत बनाई हुई, कितनी सुंदर बनाई हुई हैं। ये आकृतियाँ बहुत ही मनमोहक है, आप ज़रूर आइए यहाँ पे। कालिका मर्दन है इस लीला का नाम। यहाँ पर कान्हा जी का वन विचरण दिखाया गया है। और ये देखिए राधा जी हैं और ये हैं कान्हा जी। बांसुरी बजा रहे हैं, बहुत ही मन मंत्र मुग्ध करने वाली आकृतियाँ हैं। तो अब थोड़ी शॉप्स देख लेते हैं, कुछ खरीदारी कर लेते हैं और फिर खाते पीते हैं और घर निकलते हैं। कैंडी फ्लॉज ले लिए मैंने। ये देखिए युवराज और अर्निका अपने पापा के साथ, कान्हा जी के साथ एंजॉय कर रहे हैं। हमने इनकी भी थोड़ी सी वीडियो बना ली है। <laughs> ये हूँ मैं, मैंने भी सेल्फी ले ली है कान्हा जी के साथ। दोस्तों, अब युवराज जी थोड़ा सा जंपिंग जपांग वाला गेम खेलेंगे और देखिए कितना ये एंजॉय कर रहे हैं। <laughs> मज़ा ही आ गया है युवराज को इसमें। युवराज तो जंपिंग जपांग खेल खेल ही नहीं खेल पा रहे हैं, इन्हें मुझे पकड़ना पड़ रहा है। ये बैठे बैठे ही कूद रहे हैं। <laughs> युवराज जब थक जाते हैं तो वो साइड में आ जाते हैं सेफ फील करने के लिए। <laughs> आज को अब जल्दी से इस जंपिंग जपांग गेम से बाहर निकालते हैं और हम लोग देखते हैं आगे कौन सी शॉप्स हैं। देखिए यहाँ पे ये राजस्थानी ज्वेलरीज मिल रही हैं, बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही सुंदर है। मैंने भी दो तीन सेट्स ले लिए हैं। और यहाँ पे दिवाली की शॉपिंग भी कर सकते हैं आप। दिवाली में मंदिर सजाने के लिए आप बहुत सारे झूमर ले सकते हैं। बहुत ही सुंदर सुंदर हैं। देखिए कितने सुंदर हैं। चलिए गाइस, अब हम लोग बहुत थक गए हैं और अर्निका एज यूजुअल अभी भी नॉन स्टॉप मस्ती कर रही हैं और उधर युवराज तो सो गए हैं। Thanks for watching guys. Please subscribe our channel for more video.